जय हिंद साथियों, नमस्कार। तो सबसे पहले क्षमा चाहूँगा कि काफ़ी लेट वीडियो डाल रहा हूँ आप लोगों के लिए। समय का काफ़ी अभाव रहते हुए बहुत बिज़ी था मैं, तो टाइम नहीं निकाल पाया। तो फाइनली जो है सोचा कि काफ़ी रिक्वेस्ट वीडियो लाऊंगा आप लोगों के लिए। जी हाँ बिल्कुल, काफ़ी लोगों ने रिक्वेस्ट किया है। तो यहाँ पर AOC का जो आपका ट्रेड है, Tradesmen मेट, इससे रिलेटेड आपकी जितने भी डाउट्स है, आपके मन में जितने भी सवाल उठेंगे उन सब का जवाब देने की कोशिश करूँगा। तो आपको वीडियो को एंड तक वॉच आउट ज़रूर करना है। साथ में चैनल पर नए हो, फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो आपको यहाँ पर चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, क्योंकि बहुत जल्द है जो आपको एक बड़ा यहाँ पर बम्पर ऑफर देखने को मिलेगा। ऑफ़र क्या, एक बड़ी अपॉर्चुनिटी आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। जी हाँ, AOC की ओर से एक न्यू वैकेंसी डिक्लेयर हो सकती है आने वाले कुछ ही दिनों में या कुछ ही महीनों में। तो वो भी इंफॉर्मेशन आपको इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से मिल जाएगी सबसे पहले। तो आपको बस इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना ताकि हमें भी सपोर्ट मिलता रहे और हम भी आपका सहयोग करता रहे, आप तक इन्फॉर्मेशन पहुंचाते रहें। तो चलिए आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे AOC का जो आपका ट्रेड है, Tradesmen मेट, उसका जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन को लेकर क्या-क्या प्रोसेस चल रहे हैं, कहाँ तक बात बैठी है, कहाँ तक बात नहीं बनी है, कितना क्या प्रोसेस हुआ है, कितना बाकी रहा है, सब कुछ जितने भी डाउट्स यहाँ पर है सबके आपके मैं क्लियर करने वाला हूँ। काफ़ी रिक्वेस्टेड वीडियो रहेगी, तो उम्मीद करता हूँ जिस भाई को ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और अगर आपको अच्छा लगे तो इस वीडियो को शेयर ज़रूर कर देना। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैं बात करने वाला हूँ Tradesmen मेट का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के प्रोसेस को लेकर। तो यहाँ पर जो है अभी हाल ही में आपको पता होगा कि चार यूनिट्स पर जो है आपके डॉक्यूमेंट छोड़े गए हैं और जिनमें आपका अवधि है, जोधपुर है, चेन्नई है और सिकंदराबाद, इन चार यूनिट के लिए जो है, और एक आपका पुणे भी शायद देहू रोड, यहाँ पर जो है कुछ कैंडिडेट के पुणे भी जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए मेल आ चुकी है और बाय पोस्ट भी आया है एक दो कैंडिडेट का। तो अभी तक राजस्थान का एक ही कैंडिडेट मिला है जिनका जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो चुका है। सीकर का बंदा होगा, आपको पता ही होगा। और बाकी का जो है एक दो के पास अभी बाय पोस्ट भी घर पर डाक आ चुकी है। तो यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि बहुत ज़्यादा परेशान है इस चीज़ को लेकर कि जो है उनतीस तारीख दी गई है जनवरी की डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, और अभी तक लगभग मैं बताऊंगा आपको दस परसेंट बच्चों के पास ही जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए उनके पास डाक गई हो चाहे मेल आई हो, इतना ही प्रोसेस हुआ है। बाकी का नाइन्टी परसेंट अभी तक नहीं हुआ है, और जबकि एक भी डेट देखने को मिली है उनतीस फर जनवरी। तो यहाँ पर सभी के मन में यही डाउट है, सभी इसी चीज़ को लेकर परेशान है कि यदि उनतीस तारीख निकल गई और उनके पास ना अभी तक मेल आया है ना डाक से कोई पोस्ट आई है तो क्या करना चाहिए, क्या करें, तो ये कुछ डाउट सभी के मन में होगा। तो सीधा सा बता देता हूँ, इस चीज़ को लेकर आपको बिल्कुल परेशान नहीं होना है। यदि आपके पास उनतीस तारीख तक आपका मेल या फिर आपके पास कोई डाक के थ्रू कोई पोस्ट आपके पास जो है पोस्ट ऑफिस के थ्रू आपके पास कोई डाक नहीं आई तो आपको बिल्कुल नहीं घबराना है। आपको टेंशन फ्री रहना। जब तक आपके पास कोई मेल या कोई बाई पोस्ट आपके घर डाक नहीं आई तब तक आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आप नहीं करवा सकते। आप चाहे तो सेंटर पर चले जाओ, कहीं पर भी चले जाओ, उससे कोई बेनिफिट नहीं होने वाला। वहाँ जाकर आपको इतना ही इन्फॉर्मेशन मिलेगा कि जब तक आपके हाथ में जो आपने मेल पे जो आपका आया है मेल उसका प्रिंट आउट या फिर जब तक आपके हाथ में बाय पोस्ट जो डाक आई है वो चीज़ आपके हाथ में नहीं होगी तब तक आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं होगा। तो इस चीज़ को लेकर आपको बिल्कुल ही माइंड डिस्टर्बेंस नहीं करना है कि हमारे पास उनतीस तारीख निकल जाएगी, हमारे पास अभी तक मेल या बाय पोस्ट डाक नहीं आई। तो अब आपके पास क्या 90 परसेंट बच्चों के पास अभी तक इसका कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, गिने चुने बच्चों के पास ही आया है, तो वो लकी होंगे जिनका पहले डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो रहा है। तो हमें करना कुछ नहीं है, इसके लिए हमें वेट करना है और इसके अलावा हम कुछ नहीं कर सकते। और मेरा अनुभव के हिसाब से मैं आपको बता दूं, जनवरी के एंड तक जाते जाते आप सभी के जो है आपके पास आपके हाथ में होंगे, चाहे वो मेल के थ्रू इन्फॉर्मेशन हो चाहे डाक के थ्रू इन्फॉर्मेशन हो, आपके पास पहुंच जाएगी। तो मेरे ख्याल से आपको इस चीज़ का लिए समझ आ गया होगा कि उनतीस तारीख निकल जाएगी, तो ऐसा किसी को कुछ नहीं लोड लेना है, डेट आपकी और भी आगे आ जाएगी या फिर आपको टाइम दे दिया जाएगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आपका आराम से होगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो अब इस वीडियो में मैं आपको बताना वाला हूँ कि आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट अपने तैयार करवाने हैं या आपके तौर से क्या तैयारी होनी चाहिए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, और उसके बाद आगे की क्या प्रोसेस होंगे, कितना टाइम मिलेगा, कितना टाइम बाद आपको ज्वाइनिंग मिलने के चांसेस है, तो सब कुछ आगे हम बात करते हैं।